और हम लोग आज जो CTET का previous year 16 December 2021 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसके maths का solution करेंगे। जो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था आप लोगों का दो हज़ार इक्कीस में, CTET 2021 में, जो आपको December से लेकर जनवरी तक चला हुआ था ऑनलाइन एग्ज़ाम। तो 16 December का फर्स्ट डे था, तो फर्स्ट डे में फर्स्ट पेपर, अच्छा ये पेपर वन, हम लोग पेपर वन का मैथ जिसमें 15 क्वेश्चन पूछा जाता है, मैथ का 15 क्वेश्चन मैथ का पूछा जाता है। तो 15 क्वेश्चन मैथ का पूछा जाता है, उसी को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। और अगर आप previous year के maths को solution करके जा रहे हैं तो आपको पेपर वन में पंद्रह क्वेश्चन बनाने में मैथ का कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप हमारा साथ दीजिए, मेरा साथ दीजिएगा, तो आपको ये सारे जो आपके जितने दिन भी एग्ज़ाम हुए थे, शायद बाईस डेज क्या, हाँ बीस या बाईस दिन एग्ज़ाम जो हुए थे, वो आपको आ, उसका सारा सारा मतलब आपको मिल जाएगा, सारा solution मिलेगा आपको इसी चैनल पे। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं कि इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो हर्षित, अमीना और जोसेफ द्वारा एक दिन का पैदल चलने का विवरण नीचे दिया गया हुआ है। हर्षित क्या है, पाँच बत्तीस एम में, एम मतलब सुबह में वो निकल रहा है, पाँच बत्तीस एम, एम का मतलब होता है सुबह का समय, ठीक है। तो पाँच बत्तीस में वो चलना स्टार्ट कर रहा है और छः उनचास में वो रुक जा रहा है, मतलब वो कितना देर चला लगातार, एक घंटा सत्रह मिनट। इसको घटाइए, मतलब छः उनचास में से पाँच बत्तीस को घटाएंगे तो क्या होगा, नौ में से दो गया तो सात हुआ, और चार में से तीन गया तो एक हो गया, और छः में से पाँच गया तो एक घंटा सत्रह मिनट लगा, सत्रह मिनट का समय लगा इसको, हर्षित को। और अमीना जो है पाँच सत्ताईस में चलना स्टार्ट की और छः सैंतीस में पहुंची। इसका मतलब हो गया कि एक घंटा दस मिनट का समय लगा इसको। और जोसेफ जो है छः छः में चला और सात इकतीस में पहुंचा, इसका मतलब हो गया एक घंटा पच्चीस मिनट लगा इसको चलने में, ठीक है। इस तरह से चला। तो अब कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है, तो हर्षित, अमीना समान समयावधि के लिए चले, जोसेफ, अमीन, हाँ, हर्षित और पहला ऑप्शन देखिए कि इसमें कौन सा सही है पूछ रहा है, तो हर्षित और अमीना समान समय अवधि के लिए चले। हर्षित का कितना समय है, एक घंटा सत्रह मिनट का समय है, और अमीना का कितना, एक घंटा दस मिनट। क्या ये दोनों समान लग रहा है, बराबर लग रहा है आपको? नहीं ना, तो ये तो गलत हो जाएगा। जोसेफ अमीना से आठ मिनट ज़्यादा चला, जोसेफ अमीना से आठ मिनट ज़्यादा चला।
तो देख लीजिए, जोसेफ कितना देर चल रहा है? एक घंटा पच्चीस मिनट चल रहा है और अमीना अमीना एक घंटा दस मिनट, इसके इसके बीच तो पंद्रह मिनट का पंद्रह मिनट का ना है डिफरेंस, पंद्रह मिनट का डिफरेंस है तो ये तो बात गलत हो जाएगा ना। जोसेफ अमीना से आठ मिनट ज़्यादा थोड़ा चला, ये तो गलत हो गया। हाँ या पंद्रह मिनट लिखा होता तब सही हो जाता, लेकिन पंद्रह मिनट नहीं है तो ये तो गलत हो गया। अब देखिए यहाँ पे जोसेफ हर्षित से पंद्रह मिनट ज़्यादा चला, ये देखिए हर्षित कितना चला है, एक घंटा सत्रह मिनट चला है, ठीक है। हर्षित कितना चला है, एक घंटा सत्रह मिनट चला है और ये एक घंटा पच्चीस मिनट चला है। इसके इसके बीच तो आठ मिनट का अंतर है, आठ मिनट का अंतर है, लेकिन दिया हुआ है पंद्रह मिनट का, तो ये तो गलत हो गया। अब देखिए अमीना सबसे कम समय चली है, तो जब तीनों गलत हो गया तो यही आंसर होगा। देख लीजिए ये एक घंटा सत्रह मिनट चल रहा है हर्षित और एक घंटा पच्चीस जोसेफ चल रहा है और एक घंटा दस मिनट अमीना चल रही है, सबसे कम अमीना चल रही है, ठीक है, तो यही आंसर हो गया। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ तो एक बच्चे द्वारा पांच विषयों में प्राप्त अंकों का माध्य चौहत्तर है, ठीक है, पांच अंक का माध्य आपको दिया हुआ है चौहत्तर, पांच प्राप्त अंकों का मतलब पांच विषयों का जो माध्य है, पांच प्राप्त अंकों का जो विषय है पांच, वो माध्य कितना दिया हुआ है आपको, माध्य दिया हुआ है सेवेंटी फोर। तो इसका टोटल अंक निकालने के लिए क्या करते थे, सेवेंटी फोर में फाइव से मल्टीप्लाई कर देते थे, सेवेंटी फोर इंटू फाइव, तो इसको जब मल्टीप्लाई करिएगा तो फोर इंटू फाइव तो चार पंचे बीस को जीरो, हाथ में दो और सात पचे पैंतीस, दो सैंतीस, यानी तीन सौ सत्तर। टोटल मार्क्स इसको तीन सौ सत्तर प्राप्त हुआ है कितना, पांचों विषय में, और जिसमें से तीन विषय का अंक आपको दे दिया हुआ इतना इतना इतना, ठीक है। तो कह रहा है उसके द्वारा बाकी दो विषयों में प्राप्त अंकों का माध्य निकालना है, ठीक है, अंक नहीं निकालना है, क्या निकालना है, माध्य निकालना है। माध्य मतलब होता है औसत, एवरेज निकालना है। तो जो जो लोग माध्य माध्य माध्यिका बहुलक क्लास नाइन टेंथ ये सब में पढ़े होंगे तो उसको तो कोई दिक्कत ही दिक्कत ही नहीं है, और जो नहीं पढ़े हुए हैं तो आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कीजिए मेरा, तो वहाँ पे आपको पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, करिए ज्वाइन। करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम आपको इसका मतलब कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दे देंगे, आप देख लीजिए। तो आइए, तो देखिए यहाँ पे, तो अब तीन विषय का क्या अंक है, तीन विषय में क्या अंक मिला हुआ है, देखिए तो आपको मिला हुआ है सेवेंटी, सेवेंटी फाइव प्लस एट्टी, इसको जोड़िएगा तो फाइव एट सेवन फिफ्टीन और फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी टू यानी बाईस, दो सौ पच्चीस मार्क्स आया तीन विषय में। तो पाँच में तीन सौ सत्तर है, तीन में दो सौ पच्चीस है, तो इसको जब माइनस कर दीजिएगा तो दो विषय का, दो विषय का माध्य नहीं, दो विषय का अंक नहीं मिल जाएगा, दो विषय का अंक, दो विषय का अंक क्या हो जाएगा, पांच विषय का तीन सौ सत्तर है और तीन विषय का दो सौ पच्चीस है, तो दोनों को घटाए तो कितना आ रहा है, दस में से पाँच गया तो पाँच, छः दो चार और तीन दो एक, यानी एक सौ पैंतालीस अंक आया दो विषय का अंक। लेकिन हमको तो निकालना है माध्य, दो विषय के प्राप्तांक का माध्य, प्राप्तांक का माध्य, तो माध्य बराबर क्या हो जाता है, टोटल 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 मार्क्स बट्टे टोटल सब्जेक्ट। तो दो विषय का प्राप्तांक कितना है टोटल 145 है और इसका बट्टा दो कर दीजिए तो इसका माध्य निकल जाएगा, यानी औसत निकल जाएगा। औसत निकालने का यही तरीका होता है कि सभी विषयों में प्राप्त अंकों का योग और बट्टे टोटल सब्जेक्ट, विषय हो चाहे कोई भी आ, कुछ भी हो सकता है, किताब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसका जो दशमलव में तोड़िएगा तो क्या हो जाएगा, बहत्तर दशमलव पाँच हो जाएगा। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू। अब आगे चलते हैं। प्रत्येक संख्या के अंकों को पहचान कर अगली संख्या बताएं। तो इसके लिए देखिए क्या हो रहा है। हाँ, तो सीधा सा बात है कि मतलब हम लोग देख रहे हैं कि 910 के बाद क्या है, 821 आया है, 821 के बाद क्या है, 732 आया है, 732 का 643 आया है, तो 643 के बाद अब क्या आएगा वो बताना है। तो 910 और 821 में अंतर निकाल के देखिए तो कितना आ रहा है आपको, कितना अंतर आ रहा है देखिए तो, तो 10 में से 910 में से 821 घटाइए आप, यहाँ पे रफ में कर लीजिएगा, 10 में से एक गया तो 9, 10 में से दो गया तो 8 और 8 8 खत्म, यानी आपको माइनस नवासी, इसमें से नवासी घटा रहे हैं तो 821 हमको आ जा रहा है। अब देखिए, अब 821 में से 732 घटा के देख लीजिए, 821 में से 732 घटा के देखिए तो ग्यारह से नौ गया तो दो, ग्यारह से तीन गया तो आठ और सात सात कट गया, यानी इसमें भी माइनस नवासी का अंतर, यानी लग रहा है कि सब में नवासी का ही अंतर आ रहा है, तो इसको भी घटा कर देख लीजिएगा कंफर्मेशन के लिए। 732 माइनस छः सौ तैंतालीस, तो बारह में से तीन गया तो नौ और ये कितना हो गया, बारह में से चार गया तो आठ और ये छः छः कट गया, इसमें भी माइनस नवासी का अंतर है। तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि सब में नवासी नवासी का अंतर आ रहा है, तो यहाँ पे भी नवासी का ही अंतर होगा। तो छः सौ तैंतालीस में से अब नवासी घटा दीजिए, कितना आ रहा है आपको, छः सौ तैंतालीस में से आपको नवासी घटा देना है, तो तेरह में से नौ गया तो चार, फिर यहाँ पे तेरह में से आठ गया तो पाँच और ये बच गया पाँच, यानी पाँच सौ चौवन होना चाहिए आपका, तो पाँच सौ चौवन होगा ही, ठीक है। चलिए आइए ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन पढ़ना है, समझना है, उसके बाद क्वेश्चन को बनाना है। 800 मीटर की एक दौड़ में अनूप को पहले 100 मीटर पूरे करने में 14 सेकंड लगते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे 800 मीटर का एक दौड़ है जिसमें अनूप को पहला सौ मीटर जो दौड़ा तो चौदह सेकेंड लगा, ठीक है। फिर अगला सौ मीटर दौड़ा तो पिछले से दो सेकेंड ज़्यादा लगे, मीन्स यानी देखिए पहला सौ मीटर, ये पहला चला सौ मीटर, तो सौ मीटर चला तो चौदह सेकेंड लगा, ठीक है, चौदह सेकेंड लगा। फिर जब दूसरी बार सौ मीटर दौड़ा तो कितना पिछले से दो सेकेंड ज़्यादा लगा, यानी दो सेकेंड ज़्यादा लगा, यानी चौदह प्लस दो यानी सोलह सेकेंड लगा, ठीक है, सोलह सेकेंड लगा। अब आते हैं, और उसके आगे सौ मीटर पूरा करने में पिछले वाले से फिर दो सेकेंड ज़्यादा लगा, यानी पिछले वाले से दो सेकेंड ज़्यादा लगा। अब आइए देखते हैं, तो तीसरा में जब सौ मीटर दौड़ रहा है तो आप क्या देख रहे हैं कि पिछले वाले से दो सेकेंड ज़्यादा लगता है, यानी सोलह प्लस दो हो जाएगा अब, यानी अठारह सेकेंड लग गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं, पहला चौदह सेकेंड में, फिर दूसरा सोलह सेकेंड में, फिर तीसरा अठारह सेकेंड में किया। अब चौथा देखिए तो क्या उसी तरह यह प्रक्रिया समाप्त होने तक चलती है। हाँ, यह यानी हर बार दो दो सेकेंड इसका बढ़ते ही जा रहा है और टोटल 800 मीटर तक चलना है। तो देखिए यहाँ पे तो चौथा बार में चला तो 400 मीटर हो जाएगा, ठीक है, 400 मीटर हो गया, यानी दो दो सेकेंड बढ़ते चल जाना है, यानी 20 सेकेंड लग जाएगा अब, ठीक है। फिर पांचवा बार जब सौ सौ मीटर चला है तो फिर दो सेकेंड ज़्यादा लगा, यानी बाईस सेकेंड हो गया। फिर छठा बार यानी 600 मीटर जब हो जाएगा तो 24 सेकेंड पूरा कर लेगा, ठीक है, 24 सेकेंड में पूरा कर लेगा इसको, तो 24 सेकेंड लग रहा है, पूरा नहीं कर लेगा, मतलब 22 सेकेंड लगा, फिर उसका 24 सेकेंड चला तब 100 मीटर वो दौड़ा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सातवीं बार जो 100 मीटर दौड़ेगा तो 26 सेकेंड हो जाएगा। ये प्रक्रिया क्या है, बार बार चल रहा है समाप्त होने तक। और आठवीं बार यानी अंतिम बार जब चलेगा 800 मीटर तो 28 सेकेंड लगेगा, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया, चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस सेकेंड इस तरह से चला। तो अब सभी स, तो कह रहा है कितना समय लगा, तो सभी सेकेंड को जोड़ दीजिए ना, क्या लगा चौदह प्लस सोलह प्लस अठारह प्लस बीस प्लस बाईस प्लस चौबीस प्लस छब्बीस और प्लस अट्ठाईस, दो दो चार दो छः दो आठ, आठ गो। इसको जोड़िएगा तो आपको क्या आएगा वो देख लीजिए जोड़ के। तो हम लोग देख रहे हैं आठ सौ चौदह अठारह दो बीस आठ अट्ठाईस छः चौंतीस चार अड़तीस के आठ हाथ में तीन, तीन दो पाँच दो सात दो नौ दो ग्यारह दो तेरह एक चौदह एक पंद्रह एक सोलह, यानी टोटल आपको एक सौ अड़सठ सेकेंड आया। एक सौ अड़सठ सेकेंड आया तो एक सौ बीस मिनट में कितना, एक सौ बीस सेकेंड में कितना मिनट, दो मिनट, यानी हम इसको एक सौ बीस प्लस अड़तालीस लिख सकते हैं। तो एक सौ बीस सेकेंड को हम लोग दो मिनट लिख सकते हैं।
दो मिनट लिख सकते हैं और इसको अड़तालीस सेकेंड लिख सकते हैं, अड़तालीस सेकेंड हो जाएगा। तो दो मिनट अड़तालीस सेकेंड इसका आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत आगे समझ में? लगातार चल रहा था, दो दो सेकंड का ज़्यादा बढ़ते जा रहा था उसका, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है। चलिए यहाँ पे कह रहा है कि एक मानचित्र है, मानचित्र मतलब कोई नक्शा है, ठीक है। उस नक्शा में एक सेंटीमीटर की दूरी कितना है, सौ किलोमीटर की दूरी दिखा रहा है। यानी कि कहीं पे किस कोई नक्शा बना हुआ है, मान लेते हैं, ठीक है, कोई नक्शा बना हुआ है, उस नक्शा में अगर आपको कोई दिशा बता रहा है कि इतना दूरी यहाँ पे एक सेंटीमीटर का आपको दूरी दिख रहा है, तो वो क्या हो रहा है, लेकिन रियल में वो कितना है, एक सेंटीमीटर सौ किलोमीटर के बराबर है, ठीक है, ठीक है। एक सेंटीमीटर क्या कर रहा है, आपको सौ किलोमीटर दिखा रहा है नक्शा में, ठीक है, निरूपित क्या करती है। यदि भूमि पर दो नगर चौंतीस सौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, भूमि पर, या नक्शा में नहीं, जमीन पे वो चौंतीस सौ किलोमीटर है, चौंतीस सौ किलोमीटर है, ठीक है, तो मानचित्र पर उनकी दूरी क्या होगी, सीधा सब पता चल रहा है कि सौ किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, तो चौंतीस सौ किलोमीटर कितना बड़ा कितना होगा बताइए। तो सौ से भाग कर देंगे, क्या कर देंगे ना, सीधा सा बात है कि सौ किलोमीटर, चूँकि सौ किलोमीटर बराबर है एक सेंटीमीटर के, ठीक है, बराबर है, दोनों बराबर है, एक सेंटीमीटर सौ किलोमीटर कहिए, सौ किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर कहिए, तो एक सेंटीमीटर क्या है, नक्शा पे है, तो अब एक किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा, एक किलोमीटर बराबर एक किलोमीटर है, तो एक बाई सौ हो जाएगा। एक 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 नियम आता है, पांचवा क्लास में पढ़ना था, नहीं पढ़े हुए हैं, कोई बात नहीं। चलिए आइए देखते हैं, इसको समझिए एक एक नियम कि सौ किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, तो एक किलोमीटर बराबर एक बट्टा सौ, यानी भाग हो जाता है एक बट्टा सौ किलो सेंटीमीटर, इतना सेंटीमीटर, यूनिट का ध्यान रखिएगा। और देखिए यहाँ पे चौंतीस सौ किलोमीटर बराबर कितना हो जाएगा, एक बाई सौ गुने चौंतीस सौ, तो यहाँ पे चौंतीस, बताइए आप टीचर बनने वाले हैं और नहीं पढ़े हुए हैं, ये तो, तो गलत बात है, पढ़ना चाहिए ना आपको। अच्छा चौंतीस सेंटीमीटर हो जाएगा, यहाँ पे जो यूनिट का आ रहा है सेंटीमीटर आ रहा है, तो चौंतीस सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, चौंतीस सेंटीमीटर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब देखते हैं सिक्स नंबर, सिक्स नंबर में चलिए देखते हैं एक आयत, ठीक है, एगो आयत है। चलिए जिसकी भुजाएँ जो है ना केवल प्राकृत संख्या में है, यानी एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से है, पॉजिटिव नंबर में है, निगेटिव नंबर नहीं होगा। प्राकृतिक संख्या में क्या है, सब पॉजिटिव नंबर ही होता है, उसमें जीरो से स्टार्ट नहीं होता है। गिनती की संख्या को प्राकृतिक संख्या कहते हैं, तो वन से स्टार्ट होता है। तो क्षेत्रफल क्या है, चौबीस वर्ग सेंटीमीटर है, मतलब इसका लंबाई और चौड़ाई कुछ दिया हुआ है, उसका क्या है, चौबीस वर्ग सेंटीमीटर है, और उसका परिमाप नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता है, ध्यान से देखिए, उसका परिमाप क्या नहीं हो सकता। तो 24 वर्ग सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, मेरा 24 वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है, क्षेत्रफल आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ है। एक आयत है जिसका क्षेत्रफल आपको 24 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, यानी 24 वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो अब कह रहा है कि इसका परिमाप क्या नहीं हो सकता, तो इससे हम कैसे पता करेंगे। देखिए आप 24 को चार गुने छः लिख सकते हैं, चार छः चौबीस, ठीक है। आप 24 को तीन गुने आठ लिख सकते हैं, आठ गुने तीन कहिए चाहे तीन गुने आठ कहिए, कोई बात नहीं। इसको लंबाई मान, इसको चौड़ाई मान लीजिए, इसको लंबाई मान लीजिए। बड़ा वाला को लंबाई मान लेंगे और छोटा वाले को चौड़ाई मान लेंगे, ठीक है। तो अब उसके बाद देखिए, अब 24 को आप दो गुने बारह लिख सकते हैं, बारह दूनी चौबीस। फिर उसके बाद आप 24 को एक गुने चौबीस कर सकते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि हमको क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है ना। तो एक को मान ले रहे हैं छः है, दूसरे को मान रहे चार, बस इतना ही संख्या ना है जिससे आपको गुना करने पे आपको चौबीस आएगा, और कोई संख्या है है ना, है तीन अठे चौबीस, दो गुने बारह, एक गुने चौबीस, पाँच गुने कुछ चौबीस होगा, नहीं होगा। तो अब आते हैं, अब सबका परिमाप निकाल के देख लीजिए। तो परिमाप बराबर क्या होता है, आयत का परिमाप बराबर टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, होता है कि नहीं। तो टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, तो इसको लेते हैं, चार और छः को लेते हैं। तो टू इंटू लंबाई कितना है, छः, बड़ा वाला को लंबाई मान लेते हैं, छोटा वाला को चौड़ाई, तो छः चार, छः चार दस दूनी बीस सेंटीमीटर, यानी बीस सेंटीमीटर तो होगा परिमाप, ठीक है, होगा। अब देखते हैं, अब दूसरा को देख के देख रहे हैं, आठ और तीन को लेके चलते हैं, तो टू इंटू आठ प्लस तीन करेंगे, परिमाप निकालेंगे, तो ग्यारह दूनी बाईस सेंटीमीटर हो जाएगा परिमाप, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई परिमाप होता है, तो ये भी सही है। अब आते हैं, इसको देखते हैं, बारह और दो को लेके देखते हैं, तो टू इंटू बारह प्लस दो, तो बारह दो चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस सेंटीमीटर आ जा रहा है, मतलब ये भी सही है। तो क्या नहीं हो सकता, पच्चीस सेंटीमीटर नहीं हो सकता है परिमाप, ठीक है, पच्चीस सेंटीमीटर इसका परिमाप नहीं होगा, जिसका क्षेत्रफल चौबीस वर्ग सेंटीमीटर रहेगा, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं।
सुबह छः बजे दोपहर तीन बजे के बीच एक सही घड़ी की घंटे की सुई कितने अंश कोण घूम सकते हैं? एक घड़ी है, है, एक घड़ी है आपका, ठीक है, तो सुबह का छः बजा है और दोपहर का तीन बजे के बीच एक सही घड़ी, सही घड़ी की घंटे की सुई कितने अंश का कोण घूमने लगेगी? तो ध्यान से देखिएगा आप, छः से छः बजे से घंटा का सुई को क्या करना है, घुमाना है, घंटा का सुई को घुमाना है, ठीक है। ये यहाँ पे घंटा का सुई होगा और मिनट का सुई बड़ा वाला होता है तो छोटा वाला। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ से यहाँ तक घूमेगा तो नब्बे डिग्री, फिर यहाँ से यहाँ घूमेगा तो एक सौ अस्सी डिग्री। मतलब जब ये छः बज रहा है सुबह का, तो सुबह से नौ बजे तक जाएगा तो नब्बे डिग्री घूम जाएगा। इतना इतना दूर का नब्बे डिग्री नहीं होगा, यहाँ पे क्या बनेगा, नब्बे डिग्री कौन बनेगा। फिर इसके बाद जब बारह बा, नौ बज गया, फिर बारह जब बजेगा तो एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा टोटल। यहाँ पे टोटल यहाँ तक एक सौ अस्सी डिग्री होगा, इतना लंबाई एक सौ अस्सी डिग्री होगा। अब फिर जब यहाँ पे तीन बजे ये पहुँचेगा, तीन बजे पहुँचेगा तो नब्बे नब्बे और नब्बे, यानी तीन बार नब्बे, नब्बे तिहाई दो सौ सत्तर डिग्री, यानी दो सौ सत्तर डिग्री घूम लेगा। सीधा सा बात है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है। आइए इसको ध्यान से समझिएगा, ऐसा क्वेश्चन आपको दिमाग टेस्ट करने के लिए ऐसा क्वेश्चन बनाया जाता है। जया पहली कक्षा में पढ़ रही है, शिक्षिका ने उसे कुछ चित्र कार्ड दिए, चित्र कार्ड दिए, ठीक है, कोई चित्र वाला कार्ड दिया जिसमें चित्र बना हुआ है, जिसमें एक घड़ी का एक बैटरी है, ठीक है, एक घड़ी का बैटरी है, बैटरी तो आप जानते हैं किस तरह का होता है, ठीक है, बैटरी इस टाइप इस टाइप का होता है ना बैटरी, घड़ी का एक बैटरी है। फिर एक संतरा, संतरा क्या होता है, ये घड़ी का बैटरी हो गया, ठीक है, ये बैटरी हो गया। संतरा गोला होता है, ठीक है, ये संतरा हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद आइसक्रीम है, तो आइसक्रीम आप लोग जानते ही है, आइसक्रीम इस टाइप का होता है, ठीक है, आइसक्रीम इस टाइप का होता है, इसको आइसक्रीम बोल दिए, आइसक्रीम यानी कोन टाइप का हो गया, ठीक है, कोन टाइप का, शंकु टाइप का हो गया। अब मोमबत्ती, मोमबत्ती क्या हो गया, मोमबत्ती ये बेलनाकार टाइप का होता है, जैसा बैटरी है ना उसी टाइप का मोमबत्ती होगा, ठीक है, ये मोमबत्ती है।
मोमबत्ती। किताब, किताब तो चौड़ा होता है, आयताकार होता है, या वर्गाकार भी किताब हो सकता है। और एक स्टील का गिलास, एक स्टील का गिलास तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। ये क्या हो गया आपका, ग्लास हो गया, स्टील का गिलास। तो शिक्षिका ने कहा जया, ये किताब है आपका ये, ठीक है। तो जया को कहा कि एक जैसी वाली आकृति उठाए, उठाने को कहा, तो उसने उठाया क्या, घड़ी की बैटरी उठाया, फिर उसके बाद क्या उठाया, मोमबत्ती उठाया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या उठाया, ग्लास उठाया, स्टील का ग्लास उठाया। तो देखने में तीनों क्या है, एक जैसा दिख रहा है आपको। तो उसने उन सभी वस्तुओं को समान विशेषता के आधार पर अलग-अलग कर दिया, ठीक है, अलग कर दिया। तो उसने क्या सोच के किया, वस्तु की ऊंचाई सोच के समझ के किया क्या, ये वस्तु की ऊंचाई करके समझ के समझ समझा वो, ऐसा नहीं है। तो हम लोग देख क्या रहे हैं कि तीनों क्या है, बेलनाकार वस्तु है, बेलन के आकार का है। बेलन का आकार क्या होता है, बेलन का आकार इसी टाइप का होता है, बेलन क्या होता है, बेलन इस तरह के। तो बेलनाकार वस्तुओं का भार, चित्र में भार का पता चलेगा, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा। गोलाकार वस्तु का पता चलेगा, गोलाकार वस्तु सिर्फ एक संतरा ही था तो उसके तो चुना नहीं वो। अब वस्तु का ऊंचाई, अब चित्र में ऊंचाई देख थोड़े पता कर सकते हैं कि कितना ऊंचा है, कितना छोटा है, कितना बड़ा है, नहीं कर सकते हैं। तो सिर्फ एक बचता है बेलनाकार वस्तु, और देखने में सब बेलन आकार का है, इसलिए वो क्या हो गया, बेलनाकार वस्तु हो गया। चलिए ये तो गुना भाग करना है, तो क्या दिक्कत। सबसे अच्छा सन्निकट मान, यानी इसको सबसे सन्निकट में क्या कह सकते हैं आप, दो दशमलव नौ को तीन कह सकते हैं। सन्निकट में वैल्यू इसका क्या हो जाएगा, दो दशमलव नौ लगभग तीन, क्या मान लेंगे, लगभग तीन। देखिए सात दशमलव चार नौ को आप कितना मानिएगा लगभग में, तो आप ये नहीं कहिएगा कि सात दशमलव पाँच मान ले, आपको सन्निकट मान निकालना है, लगभग में निकालना है। तो यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे पाँच से अधिक रहता, पाँच छः ये रहता तो हम लोग आठ मान लेते, लेकिन पाँच से कम है तो हम इसको सात ही मानेंगे, तीन गुने सात। पाँच से अधिक रहेगा तब हम लोग क्या बोलते थे, हाँ पाँच रहे या पाँच से अधिक रहेगा तब इसको हम लोग आठ मान लेते। यानी अगर ये सात दशमलव पाँच नौ रहता तो हम इसको कहते कि आठ मान सकते थे सन्निकट मान, लेकिन ये कम है, चार है, तो हम लोग इसको डायरेक्ट सात ही मान लिए हैं। अब यहाँ देखिए नीचे में ग्यारह दशमलव पाँच एक है, यानी ये किस तरह से है, दो दशमलव नौ गुने सात दशमलव चार नौ और बट्टे ग्यारह दशमलव पाँच एक है, इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है आपका। तो दो दशमलव नौ को लगभग में तीन मान लिए हैं और सात दशमलव चार को लगभग में सात मान लिए हैं, तो ग्यारह दशमलव पाँच एक को कितना मानिएगा, लगभग में बारह मान लेंगे, तो तीन गुने सात बाई बारह आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा।
यदि छः और सात का लघुत्तम समापवर्त, ध्यान से देखिएगा, लघुत्तम निकालने आता ही होगा आपको। छः और सात का लघुत्तम निकालिएगा तो कितना हो जाएगा, फोर्टी टू हो जाएगा। जब आ, कटने वाला नहीं होता है तो क्या करते हैं, गुना गुना कर देते हैं दोनों का। तो क्या कर रहा है कि एक्स और वाई के लघुत्तम समापवर्त का आधा है, यानी एक्स और वाई का जो लघुत्तम निकालेंगे उसका आधा क्या है, आधा क्या है, एक्स बाई वाई का जो लघुत्तम आएगा, मतलब एक्स गुने वाई कर देंगे, लघुत्तम इसका निकालेंगे तो एक्स गुने वाई कर देंगे, और इसका आधा क्या है, बयालीस है, और सात का एलसीएम बयालीस है, तो एक्स गुने वाई बराबर क्या हो जाएगा, बयालीस गुने दो हो जाएगा। तो एक्स गुने वाई बराबर बयालीस गुने दो मतलब चौरासी हो गया। तो आपको एक्स गुने वाई बराबर चौरासी आ गया, आ गया। और यहाँ पे एक्स का मान कितना दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है, तो बारह गुने वाई बराबर चौरासी हो जाएगा। तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, चौरासी बट्टे बारह हो जाएगा। यहाँ पे गुना में है तो नीचे में भाग में आ जाएगा, तो बारह सत्ते चौरासी हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखिए आगे क्वेश्चन क्या है। रिंकी के पास जलेबी की तीन थाली है, थाली अ, चलिए थाली अ है, थाली ब है और थाली स है, तीन को थाली है। थाली अ में केवल एक जलेबी है, ऊपर में हम जलेबी लिख देते हैं यानी जलेबी की संख्या। अ में एगो जलेबी है, ठीक है, और थाली ब में पांच गो जलेबी है, पांच गो जलेबी है। ये बच्चा सबको समझाने के लिए ऐसा आप कर सकते हैं कि इस तरह का एक्सपेरिमेंट करते रहिए अगर टीचर बन जाते हैं तो। सौ में तीन जलेबी है, सौ में तीन जलेबी है, वह तीन थालियां में बराबर जलेबियां रखना चाहती है। ध्यान से रखिएगा कि तीन थालियां में वो बराबर, सबको बराबर कर देना है कि अ में भी बराबर जलेबी हो जाए और इसमें भी बराबर जलेबी हो जाए। तो उनका कौन सा कथन सही है, अब इसमें से बताइए। तो थाली ब में से दो जलेबी, इसमें से आप दो जलेबी उठाकर इसमें रख दिए, ठीक है, इसमें से आप दो जलेबी हटाएं, दो जलेबी जब हटाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे तीन जलेबी बच जाएगा। और क्या किए, इसमें इस दोनों जलेबी को रख दिए, यानी प्लस टू कर दिए तो तीन हो गया, और यहाँ पे तीन तो था ही पहले से, तो बराबर तो हो ही गया। तो मेरा तो यही आ जा रहा है, थाली अ में रखना, तो यहीं पे सही हो गया मेरा, बाकी सबको देखने की जरूरत ही नहीं है। कथन सही है तो यही सही आ गया, आगे देखने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि क्या कह रहा है। थाली ब और थाली स में से एक एक जलेबी उठाकर थाली अ में रखना, थाली ब और थाली स में एक एक जलेबी उठाकर थाली अ में रखना। अब बताइए थाली ब में से एगो रखिएगा तो ऊपर में एगो तो होगा, लेकिन इसमें चार गो रह जाएगा।
फिर सौ में से उठाकर एगो रखिएगा तो उसमें तो तीन गो हो जाएगा, लेकिन इधर दो गो रह जाएगा, ठीक है, तो बराबर नहीं होगा, तो ये तो होगा नहीं। तीनों थालियों में बराबर जलेबी नहीं हो सकती, ये क्या है, ये तो हो ही गया है, पहले ही में निकल गया है, तो ये बात तो गलती है। थाली अ में से एक जलेबी उठाकर थाली स में रखना ताकि थाली ब और स में बराबर जलेबियाँ हो जाए। अ में से एक जलेबी उठाकर थाली स में रख दीजिएगा, अ में से तो, तो थाली अ खत्म हो जाएगा, तो ये तो गलत हो जाएगा ना। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे क्या क्वेश्चन है। हाँ, पूर्णांकों के संबंध में पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक पढ़े होइएगा, पूर्ण अंक, ठीक है, पूर्ण अंक जो जीरो एक दो तीन या माइनस एक माइनस दो माइनस तीन ये हो सकता है, यानी ये दशमलव में नहीं होगा, जब भी होगा पूर्ण अंक होगा, ठीक है। तो कौन सा अथवा कौन सा कथन सत्य है या है कथन अ, मतलब पूर्णांकों के संबंध में कौन सा तो कौन से कथन सत्य है या नहीं है, ठीक है, देखते हैं। तो सत्य अ में देखिए, दो संख्याओं का गुणनफल सदैव संख्याओं के बराबर या उससे अधिक होता है। कथन अ दिया हुआ है यहाँ पे, कथन अ में देखिएगा, दो संख्याओं का गुणनफल सदैव संख्याओं के बराबर या उससे अधिक होता है। दो संख्याओं का गुणनफल सदैव संख्याओं के बराबर तो नहीं आना चाहिए मेरे हिसाब से, बिल्कुल भी नहीं। हाँ, दो संख्याओं का गुणनफल करेंगे, मान लेते हैं कि एक और दो का गुणनफल करते हैं, एक और दो का गुणनफल करते हैं तो दो आ गया, एक और तीन का गुणनफल करते हैं तो तीन आ गया, तो दो संख्या का गुणनफल अधिक हो सकता है, इस दोनों से अधिक हो सकता है, लेकिन बराबर तो नहीं आ रहा है ना, बराबर तो आ ही नहीं रहा है। एक तिहाई तीन बराबर या उससे अधिक होता है, बराबर या उससे अधिक होता है, बराबर तो नहीं आ रहा है, इसलिए बराबर तो होगा नहीं। चलिए आइए, कथन ब, कथन तो यानी पहला तो आपका गलत हो गया कथन। कथन ब में क्या कह रहा है, दो संख्याओं का जोड़ सदैव संख्याओं के बराबर या उससे अधिक होता है। एक प्लस दो कीजिएगा तो तीन आ रहा है, दो प्लस तीन कर रहा है तो पाँच आ रहा है, अधिक तो आ रहा है लेकिन बराबर तो नहीं आ रहा है ना, बराबर नहीं आ रहा है, दूसरा भी आपका गलत हो गया, यानी दोनों अ और ब असत्य है, ठीक है, असत्य है यानी गलत है, दोनों कथन गलत दिया हुआ है आपका। आइए, स्कूल की एनएसएस इकाई ने प्रत्येक जरूरतमंद बच्चे को तीन बाई चार किलोग्राम चीनी देने का फैसला किया। तीन बाई चार के जी का मतलब समझते हैं कितना होता है?
एक के जी बराबर होता है आपका हज़ार ग्राम हज़ार ग्राम। तो तीन बाई चार के जी को अगर हज़ार से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा? अढ़ाई सौ गुने तीन यानी साढ़े सात सौ ग्राम। यानी सभी बच्चा को साढ़े सात सौ ग्राम चीनी देने का फैसला किया। एक प्रायोजक से उन्हें इस काम के लिए अट्ठाईस पूर्णांक एक बाई दो के जी चीनी मिली, ठीक है। तो कितने बच्चों को यह चीनी बांटी जा सकती है? प्रत्येक बच्चा को साढ़े सात सौ ग्राम दे रहा है, ठीक है, और साढ़े अट्ठाईस के जी चीनी उसको मिला है, ठीक है, साढ़े अट्ठाईस के जी, अट्ठाईस पूर्णांक एक बाई दो के जी मिला है, मतलब अट्ठाईस दो छप्पन एक संतावन बाई दो के जी उसको मिला है। और सभी बच्चा को तीन बाई चार के जी देना है, यानी तीन बाई चार के जी से भाग कर दीजिएगा, तीन बाई चार के जी से भाग कर दीजिएगा, इतना चीनी है टोटल, और तीन बटा चार के जी से भाग कीजिएगा तो बच्चा नहीं निकल जाएगा कि कितना बच्चा में यह बांटिएगा। तो इसको क्या करते हैं, संतावन बाई दो, ये भाग है तो इधर वाला क्या होता है, पलट जाता है, यानी गुना कर देते हैं भाग के जगह पे, और ये क्या हो जाता है, चार बाई तीन हो जाता है। तो देखिए दो से तो ये दो बार में कट जाएगा, और ये तीन क्या हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस दूनी अड़तीस हो जाएगा, ये अड़तीस हो गया आपका। देख रहे हैं कितना आसानी से बन रहा है, को समझना है और बनाना है। अब देखिए क्या कर रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। सभी अभाज्य संख्याएं विषम संख्याएं होती है, बिल्कुल, एक तो आपका दो जो होता है अभाज्य संख्या है, लेकिन ये साथ में सम संख्या भी है, सम संख्या भी है, तो नहीं कह सकते हैं कि हम लोग कि सभी अभाज्य संख्या विषम ही होगा, क्योंकि एक तो सम संख्या आ ही जा रहा है, तो पहला तो गलत हो गया आपका। एक अंक वाली केवल पांच अभाज्य संख्याएं हैं, इसको देखिए एक अंक वाली पांच अभाज्य संख्या मिल रहा है आपको, एक तो दो होता है, एक तीन होता है, एक पाँच होता है, एक सात होता है, इसके बाद ग्यारह आता है, इसके बाद क्या है अभाज्य संख्या ग्यारह है, तो चार ही ना आपका एक अंक वाला अभाज्य संख्या है, एक अंक वाला चार ही अभाज्य संख्या है, लेकिन इसे पाँच दिया हुआ है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा सेकंड नंबर। थर्ड नंबर देखिए, अभाज्य संख्याएं अपरिमित रूप से अनेक है, हाँ अभाज्य संख्या तो अनंत है, तो ये बात सही है, ठीक है, अभाज्य संख्या तो अनंत हो जाएगा, आप गिन नहीं सकते उसको, ठीक है। और अभाज्य संख्या में केवल दो गुणनखंड होते हैं, बिल्कुल। अभाज्य संख्या का परिभाषा ही क्या होता है कि जो संख्या अपने आप और एक से कटे, तो अपने आप यानी दो का अभाज्य गुणनखंड निकालिएगा तो एक और दो ही आएगा, ठीक है, का गुणनखंड निकालेगा तो एक और दो ही आएगा, यानी दो ही गुणनखंड आया, ठीक है। तो ऊपर से कहता है ये भी सही है, तीन और चार सही है। चलिए आइए अब पंद्रह नंबर क्वेश्चन, सिराज अपने रसोई में सेबों को इस प्रकार व्यवस्थित करता है, उसने पहली पंक्ति में सेब के ग्यारह जोड़े, हाँ ध्यान ध्यान से देखिएगा, ग्यारह जोड़े सेब।
दूसरी पंक्ति में बाईस जोड़े सेब, ग्यारह जोड़े सेब, दूसरी पंक्ति में बाईस जोड़े सेब और तीसरी पंक्ति में तैंतीस जोड़े सेब। एक जोड़ा में दो होता है, ठीक है, एक जोड़ा में दो सेब हो जाएगा। तो ग्यारह जोड़ा है मीन्स बाईस सेब हो जाएगा टोटल, ठीक है। बाईस जोड़ा सेब है मतलब चौवालीस सेब हो जाएगा और तैंतीस दूनी छियासठ छियासठ सेब हो जाएगा हो जाएगा। तो रसोई में कुल कितने सेब है, सबका जोड़ा का निकाल दिए हैं, टोटल कर देंगे उसको। दो चार छः छः, बारह का दो, हाथ में एक, दो एक तीन, चार सात छः तेरह, एक सौ बत्तीस सेब टोटल है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। देख रहे हैं कितना आसानी से बना है। अगर आप ये पंद्रह क्वेश्चन का प्रैक्टिस करके जाते हैं, मतलब <clears throat> previous year का ही सिर्फ करके चल जाइएगा, या जो भी आप प्रैक्टिस सेट बनाते हैं उसको इसका पंद्रह क्वेश्चन बना के अगर जाते हैं तो आपके पंद्रह नंबर आने का पूरा पूरा चांस रहेगा। आप मेरा साथ दीजिए तो मैं सारे पंद्रह मतलब जो भी previous year का solution होगा मैं सारे आपको करवा दूंगा, और सिर्फ उतना ही देख के चले जाइएगा तो वही बहुत हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 1 to 5 का मैथ, 1 to 5 का मैथ लेकर, और जल्द ही आपको 6 to 8 का भी मैथ लेकर आऊँगा मैं, ठीक है। 6 to 8 का मैथ भी लेकर आऊँगा। चलिए तो आप इतना ही रखिए, ठीक है। चलिए धन्यवाद।